नमस्कार, मैं संतोष, एक सरकारी कर्मचारी हूँ। पश्चिम बंगाल राज्य के अंतर्गत पंचायत विभाग में Tax collector हूँ। लेकिन आज के दिन में सिर्फ नाम के ही हम एक सरकारी कर्मचारी है, क्योंकि हमारा जो मासिक भत्ता के रूप में हमें पेमेंट किया जाता है, हमें दी जाती है, और ना हम कंट्रेक्चुअल है ना डेली वेजेस है, और हम कहाँ पे स्थित है हमको ये खुद पता नहीं। और माननीय मुख्यमंत्री से मैं ये अनुरोध करना चाहता हूँ कि आपने हर तबके के, हर क्षेत्र के सरकारी कर्मचारियों को जो कैजुअल है, डेली रेटेड है, उनको आपने आ, कुछ ना कुछ बढ़ाया है, लेकिन क्यों हम Tax collector को आज भी महीना में छः सौ रुपया ही मिलता है, वो भी छः महीना या साल में एक बार मिलता है, और कुछ पारिश्रमिक मिला मिलता है जिस पे हम लोग कलेक्शन करते हैं, उस पे हम लोग को ten percent to twenty percent commission मिलता है, वो भी घर चलाना बहुत मुश्किल है। आज के दिन में हम लोग महीना में दो हज़ार तीन हज़ार के महीना में हम लोग काम कर रहे हैं, वो भी फिक्स ऑनरेरियम नहीं है, कभी कम कभी बेसी हो जाता है। तो मेरा यही कहना है माननीय मुख्यमंत्री जी से, आपने हर किसी के लिए कुछ न कुछ किया है, हर क्षेत्र में आपने कुछ न कुछ बढ़ाया है, तो आपसे मेरा यही अनुरोध है, हम Tax collector Gram Panchayat में Tax collector जो है उनके लिए भी कुछ न कुछ करे, नहीं तो हमारा अवस्था बहुत बहुत ख़राब है। आज 20 साल 25 साल से हम लोग काम कर रहे हैं, ऐसा अवस्था हो चुका है कि इस उम्र में हम लोग कहीं जा भी नहीं सकते हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री से यही अनुरोध है। और टीएमसी का अध्यक्ष अभिषेक बनर्जी से भी मैं ये आपका अनुरोध करता हूँ आपसे इस वीडियो के माध्यम से कि हम लोग के लिए कुछ न कुछ किया जाए। नमस्ते।